गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं आपकी worksheet number thirty one subject maths class seventh हमारी डेट ट्वेंटी एट जनवरी के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वर्कशीट में हमें क्या करना है ट्रायंगल स्टैंडर्ड्स प्रॉपर्टीज़ ये आ, हमें वर्कशीट करनी है जिसमें हम ट्रायंगल के बारे में सीखेंगे और उसकी प्रॉपर्टीज़ मतलब किस तरीके का वो होता है कितने तरह का होता है वो सारी चीज़ें मतलब उसकी क्लासिफिकेशन कितने प्रकार के हैं वो। तो आपको नीचे जो ये टेबल है इस टेबल को कंप्लीट करना है। देखो जो आपके ट्रायंगल है वो साइड्स के अगर हम साइड्स को देखें तो साइड्स के हिसाब से ट्रायंगल तीन टाइप्स के होते हैं स्केलन आइसोसेलेस इक्विलेटरल स्केलन वो होते हैं जिसकी तीनों साइड्स जो ट्रायंगल है जिसकी तीनों साइड्स अलग अलग हो जैसे ये थ्री फोर फाइव ठीक है, जिसको तीनों साइड्स जो अलग हो, एक भी साइड इक्वल ना हो। आइसोसेलेस वो ट्रायंगल होते हैं जिनकी दो साइड्स इक्वल हो, ये दो है, ये दो है, ये तीन है, ठीक है, जिनकी दो साइड्स इक्वल हो। इक्विलेटर वो होते हैं जिनकी तीनों साइड्स इक्वल हो, ठीक है, ये हो गया आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल, ठीक है। तो ये तो हो गई साइड्स के हिसाब से। एंगल के हिसाब से जो ट्रायंगल है वो तीन तरह के होते हैं, acute angle, right angle triangle, obtuse angle triangle, ठीक है। एक्यूट वो होते हैं वो ट्रायंगल जिसके अंदर जो एंगल्स हैं, ये आपका ट्रायंगल है, इसके अंदर ये एंगल्स जो हैं ये 90 डिग्री से कम हो तो वो क्या होंगे, एक्यूट एंगल ट्रायंगल, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिखोगे, क्या लिखोगे, 90 डिग्री से कम होंगे। जो राइट एंगल ट्रायंगल है वो क्या होता है, जिसमें 90 डिग्री का एक एंगल हो, ठीक है। और ऑब्ट्यूज कौन से होंगे, जो क्या होंगे, 90 डिग्री से ज़्यादा हो, ठीक है। तो जो आइसोसेलेस ट्रायंगल है, आइसोसेलेस कैसा हो सकता है, एक्यूट हो सकता है, हाँ हो सकता है। तो यहाँ पे आप लिखोगे एक्यूट एंगल ट्रायंगल, एक्यूट लिख रही हूँ मैं, सिर्फ एंगल ट्रायंगल आप लिख लेना। राइट एंगल ट्रायंगल, ये जो आइसोसेलेस है वो राइट एंगल हो सकता है, हाँ हो सकता है वो भी। तो यहाँ पे आप लिखोगे राइट, पूरा लिखना है आपको राइट एंगल ट्रायंगल, और ये क्या लिखोगे आप, ऑब्ट्यूस भी हो सकता है, ठीक है। अब देखो equilateral triangle, equilateral triangle acute हो सकता है, होता ही एक्यूट है क्योंकि 60 डिग्री होता है तीनों ट्रायंगल, जो तीनों एंगल्स होते हैं इस इक्विलेटरल ट्रायंगल के अंदर, तो एक्यूट तो होगा ही। उसके बाद क्या होगा, right angle triangle, right angle हो ही नहीं सकता क्योंकि 60 डिग्री ही होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल के अंदर एंगल, और ऑब्ट्यूज भी नहीं हो सकता क्योंकि 60 है तीनों में, 90 से तो कम ही है, ठीक है। तो ये हो गया आपका फर्स्ट टेबल, ठीक है, ये कंप्लीट हो गई हमारी टेबल। उसके बाद हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन पे। The sum of angles in a triangle is, जो ट्रायंगल होता है उसके तीनों एंगल्स का जो सम है वो कितना होता है, वो होता है 180, ठीक है, वो क्या होता है 180। सेकंड है the exterior angle of a triangle is equal to, जो एक्सटीरियर एंगल होता है ट्रायंगल का वो किसके बराबर होता है, sum of two opposite interior angle, sum of sum of two opposite, two opposite, ठीक है, यहाँ पे आप लिख सकते हो अपोजिट इंटीरियर एंगल, ठीक है, इंटीरियर एंगल। यहाँ से नहीं समझ में आ रहा तो इस तरीके से आप यहाँ से मैंने आंसर लिखा हुआ है, क्या आएगा, sum of the two opposite interior angle, ये लिखोगे। फर्स्ट जो फिल इन द ब्लैंक्स है 180 डिग्री, सेकंड जो फिल इन द ब्लैंक्स है उसका आंसर है sum of the two opposite interior angle. और जो मैंने टेबल बनाई थी वो भी मैंने आपके लिए यहाँ पे लिखी हुई है, तो ये भी आप कर सकते हो, ये भी आप अपनी नोटबुक में इस तरीके से बना सकते हो। स्केलन के अंदर तो कुछ आएगा ही नहीं यहाँ पे तो, ठीक है। आइसोसेलेस ये मतलब तीनों ही, ये मतलब फिल है आपकी ऑलरेडी, आपकी जो आपकी टेबल है उसके अंदर ये ऑलरेडी फिल है, ठीक है।
उसके बाद हमें आइसोसेलेस और इक्विलेटरल बनने थे, तो आइसोसेलेस तो acute, right, obtuse, angle triangle तीनों हो सकता है, लेकिन इक्विलेटरल सिर्फ एक्यूट हो सकता है, राइट एंगल ट्रायंगल ऑब्ट्यूस नहीं हो सकता, ठीक है। टेबल हो गई हमारी और हमारे क्या हो गए, ये दोनों क्वेश्चन हो गए, ठीक है। तब हम चलते हैं आगे। नेक्स्ट है हमारा, ये दो क्वेश्चंस होने के बाद और टेबल होने के बाद हम ये चलते हैं गेमिंग टाइम। इसमें क्या करना है आपको, मिसिंग नंबर निकालना है ट्रायंगल का, जैसे एक्स है ये निकालना है आपको। तो फर्स्ट क्या आ जाएगा, एक्स कैसे निकलेगा, अभी हमने पढ़ा था exterior angle of a triangle is equal to the sum of two opposite interior angle. तो सम ऑफ ये आपका एक्सटीरियर है, इसके अपोजिट कौन से, इसके सामने ये है, इनके इनका सम, ठीक है, वो एक्स के बराबर होगा। तो आप लिखोगे यहाँ पे एक्स इज इक्वल टू, लिखो x is equal to fifty plus forty, x is equals to ninety. तो एक्स क्या हो गया हमारा, नाइन्टी आ गया, ठीक है, हो गया फर्स्ट। मतलब ये क्वेश्चन आपको कैसे करना है, बस क्वेश्चन लिखोगे, ऐसे लिखोगे question, find the missing angle, और ये लिखिए find the missing angle, first डालोगे, फर्स्ट डालोगे और ये ट्रायंगल बना दोगे और आंसर ये लिख दोगे, ठीक है। उसके बाद सेकंड भी इसी तरीके से आपको सेकंड हेडिंग डालोगे और इस तरीके से बनाया होगा, जैसे ये एक्स है, एक्स प्लस में फिफ्टी फाइव प्लस में सिक्सटी, हमें पता है जो ट्रायंगल होता है उसके तीनों साइड्स का सम वन एट्टी डिग्री होता है। तो यहाँ से फिफ्टी और फिफ्टी फाइव और सिक्सटी है वो कितना होता है, इनको ऐड करोगे तो ये वन हंड्रेड फिफ्टीन आएगा। तो इधर ये प्लस में है, उधर जाएंगे वन एट्टी के उधर, तो ये क्या हो जाएंगे माइनस में, वन हंड्रेड फिफ्टीन माइनस में क्या आंसर आ जाएगा आपका सिक्सटी फाइव, ठीक है। देखो क्वेश्चन टू का मैं दिखा देती हूँ, ये आपका क्वेश्चन नंबर वन जो भी मैंने बताया था एक्सटीरियर एंगल वाला, ये आपका question number two, fifty plus sixty plus x one eighty degree, x is equals to one eighty minus one hundred fifteen, x is equal to sixty five. जिस तरीके से वो जहाँ जाना मैंने वहीं पे सोल्व कर रखा ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो, लेकिन कॉपी में आप क्या करना, बस ऊपर क्वेश्चन लिखना, find the missing number one heading डालना और ट्रायंगल बना दो और उसका सोल्यूशन इसके सामने ही कर दो, ठीक है। इसी तरीके से सेकंड ट्रायंगल बना दो, इसका सोल्यूशन इसके सामने ही कर दो, ठीक है। उसके बाद देखो सेकेंड है आपका, सेकेंड पार्ट में आपको दिया हुआ है यहाँ पे फिफ्टी और सिक्सटी दिया हुआ है, एक्स आपको निकालना है। तो देखो यहाँ पर भी एक्स कैसे निकलेगा, एक्स आपका निकलेगा fifty, x is equals to, x is equals to fifty plus sixty, fifty plus sixty कितना हो जाएगा आपका, फिफ्टी और सिक्सटी वन हंड्रेड टेन होता है। तो आपकी एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हंड्रेड टेन, ठीक है। सेकंड थर्ड देखो, थर्ड एक तो एक्स है प्लस में एक आपका ट्वेंटी है प्लस में एक आपका ये नाइन्टी डिग्री का एंगल है, ठीक है, जो इस तरीके की शेप बनी होते हैं। तो ये किसके बराबर है, सम ऑफ जो ट्रायंगल होता है वन एट्टी। तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, ninety plus ten one hundred ten होता है, तो वन एट्टी में से वन हंड्रेड टेन माइनस करेंगे तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, सेवेंटी, ठीक है। हो गए तीनों पार्ट। सेकंड और थर्ड का भी मैं आंसर दिखा देती हूँ आपको। ये आपका सेकंड, ये आपका थर्ड, ठीक है, ये आपका फर्स्ट और ये जो बीच में था, ठीक है। चारों क्वेश्चन हो गए अच्छे से। अब आगे चलते हैं। आगे आपको दिया हुआ है यहाँ पे आपको जो window design of my room, ये विंडो डिजाइन है आपको ये जो एंगल है ये निकालने हैं, ठीक है। तो क्या करोगे, देखो इस ट्रायंगल में अगर आपको ये दोनों एंगल निकालने हैं तो हमें पता है जो तीनों का सम होता है, तीनों का सम होता है वो कितना होता है, वन एट्टी डिग्री होता है। तो मान लीजिए मैं इसको यहाँ, जैसे वन एट्टी है आपका, तीनों का सम थर्टी प्लस में ये एंगल है आपका एक्स, ठीक है, और ये भी आपका एक्स है, दोनों बराबर है, ठीक है, एक्स है, किसके इक्वल होगा, वन एट्टी के इक्वल होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे thirty plus two x is equals to one eighty degree होगा, और जो टू एक्स है वन एट्टी में से थर्टी माइनस कर दो, कितने हो जाएंगे आपके, वन फिफ्टी हो जाएगा। तो एक्स की वैल्यू कितनी आई, सेवेंटी फाइव, ये आपको लिखना है, एक्स की वैल्यू सेवेंटी फाइव, तो ये भी सेवेंटी फाइव है, ये भी सेवेंटी फाइव है, ठीक है। मैं direct fill in the blanks में मैं आंसर लिखूंगी, लेकिन आप ये सॉल्व साइड में इसकी कर लेना, अपनी रफ जो भी आपकी, अ, नोटबुक है, नोटबुक के अंदर आप इसको साइड में लिख के रखना, ठीक है, क्योंकि मान लीजिए सॉल्व करना आ जाए एक फिल इन द ब्लैंक्स की तरह ना एक मार्क्स में, ठीक है। ये नोट डाउन कर लीजिए। ये नोट डाउन करने के बाद में हमारा एंगल क्या आया, सेवेंटी फाइव आया, तो मतलब जो measure of the angle of the missing number क्या है आपके, सेवेंटी फाइव, ठीक है, सेवेंटी फाइव और सेवेंटी फाइव, ठीक है, ऐसे लिख सकते हो आप, वन एट्टी माइनस थर्टी, ठीक है, वन एट्टी माइनस थर्टी क्या होता है आपका, one eighty minus thirty one fifty होता है, ठीक है, वन फिफ्टी का हाफ हो गया ये, बस आप इतना ही लिख लो, जो मैंने वो सॉल्व करवाया था ना उतना ही लिख के सेवेंटी फाइव और सेवेंटी फाइव लिख दो बस। उसके बाद will find the name of, uh, the triangle. देखो अगर दो एंगल्स इक्वल हैं तो ये आपका आइसोसेलेस होगा, ठीक है, कौन सा ट्रायंगल होगा, आइसोसेलेस ट्रायंगल, आइसोसेलेस ट्रायंगल, ठीक है, आइसोसेलेस ट्रायंगल। उसके बाद find the measure of the missing angle. आपको क्या करना है, जो ये एंगल है इसका निकालना है, तो ये ट्रायंगल लो, इस ट्रायंगल में ये थर्टी है, ये नाइन्टी है, तो ये कितना बचा, थर्टी और नाइन्टी कितने होते हैं, वन ट्वेंटी होते हैं, ये कितना बचा, ये थर्टी बचा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बताओ यहाँ कितना होगा, सॉरी ये सिक्सटी होगा ना, वन, क्योंकि वन एट्टी होता है आपका, ये कितना है आपका, ये नाइन्टी है, ये थर्टी है, तो कितना वन ट्वेंटी हुआ, तो वन एट्टी में से वन ट्वेंटी माइनस कर दो, कितना बचा आपका, सिक्सटी बता, बचा, तो ये एंगल सिक्सटी है और ये एंगल भी सिक्सटी है, ठीक है। तो यहाँ पे measure of the missing angles क्या लिखोगे, सिक्सटी सिक्सटी लिखोगे। नेम क्या होगा यहाँ पे, क्या होगा, ये नाइन्टी डिग्री का है, आप ये मत देखो कि एक्यूट है, नाइन्टी से छोटे हैं दोनों तो एक्यूट लगा दो। ये देखो ये नाइन्टी डिग्री का बन रहा है, इसमें भी और इसमें भी, तो किस तरीके के राइट एंगल ट्रायंगल, क्या है ये राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है, हो गया। तो ये क्वेश्चंस कुछ आपकी वर्कशीट में गिवन थे आई आज, आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गए। कोई भी डाउट है पूरी वर्कशीट में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Thank you and have a great day.